तो दोस्तों यहाँ पर सब में पहले बात करते हैं ब्लड लाइन के बारे में। तो उनको मौका मिल चुका है नेक्स्ट smackdown के अंदर अगेंस्ट डीआईवाई के साथ मैच रेसल करने का, वो भी टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। और 100 में से 99% चांस है कि डीआईवाई उस मैच के अंदर हारने वाली है और ब्लड लाइन के बंदे यानी कि जेकब फाटू और टामा टोमा आपको new W W tag team champion बनते हुए दिखाई देंगे। लेकिन एक चांस ऐसा भी है कि इस मैच के अंदर जे ऊसो नहीं बल्कि जिमी ऊसो का रिटर्न होने वाला है और वो फाइट करेंगे जेकब फाटू और टामा टोमा के साथ, और उस तरीके से यहाँ पर वो अपनी चैंपियनशिप को रिटेन करवाने में सक्सेसफुल भी रहेंगे डीआईवाई। नेक्स्ट हम बात करते हैं जेफ हार्डी और मैट हार्डी के बारे में। तो इनका कहना यही है कि हम जब हॉल ऑफ फेम के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू के हॉल ऑफ फेम के अंदर इंडक्ट हो जाएंगे तब वहाँ पर हमारा नाम होना चाहिए हार्डीज बॉयज़, क्योंकि अभी इनका नाम है सोल हार्डीज, यानी कि ए डब्ल्यू के अंदर ये नाम यूज़ नहीं कर सकते हार्डी बॉयज़। इस हिसाब से इनका कहना यह है कि हम जब कभी भी हॉल ऑफ फेम के अंदर इंडक्ट होंगे तो गेम ट्रिपल एच को यही नाम हमारा रखना चाहिए। मुझे तो ये नहीं पता कि ट्रिपल एच इनको रखना चाहते हैं या फिर नहीं, वो तो हमको फ्यूचर के अंदर पता लग ही जाएगा। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं टिफनी के बारे में। तो टिफनी तो यहाँ पर अपने फ्रेंड नाया जैक्स का मुंह भी कॉपी करने लग चुकी है। स्टनिंग फेस उन्होंने लगा दिया था यहाँ पर शायद से किसी सुपरस्टार को, यानी कि ये मुंह तो नाया जैक्स का है, लेकिन अब से ये इस्तेमाल कर चुकी है हमारी टिफनी और बहुत ही जल्द नाया जैक्स उनको एक नया मनी इन द बैंक का ब्रीफ केस भी गिफ्ट करने वाली, क्योंकि उनका money in the bank briefcase टूट चुका है बुरी तरीके से, इसलिए। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं सीएम पंक के बारे में। तो सीएम पंक ने तो कह दिया कि फाइनली उनकी एजे ली जो वाइफ है वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर दिखने वाली है, ये उन्होंने कंफर्म करके बता दिया है। अगर सीएम पंक ने ये बता दिया तो कंफर्म ही मान लो दोस्तों, एक बार तो सही एजे ली का चेहरा आपको डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर परफेक्ट तरीके से इज्जत के साथ देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सोलो सिकोआ के बारे में। तो बहुत ही बड़े सुपरस्टार बन चुके हैं सोलो सिकोआ। आप समझ लो जो पहला मैच हुआ था पीपीवी के अंदर सोलो सिकोआ का, वो होता the greatest of all time John Cena के साथ, और उस मैच के अंदर बुरी तरीके से जॉन सीना को उन्होंने हरा भी दिया था। और जो नेक्स्ट पीपीवी के अंदर उनका मैच होने वाला है वो होने वाला है समर स्लैम के अंदर, वो भी अनडिस्प्यूटेड डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप के लिए अमेरिकन नाइटमेयर कोडी रोड्स के साथ। आप देखते हैं इस मैच के अंदर क्या वो कोडी रोड्स को हराते हैं या फिर खुद कोडी रोड्स से हार जाते हैं, और क्या इस मैच के अंदर the tribal chief Roman Reigns का रिटर्न होता भी है या फिर नहीं। नेक्स्ट हम बात करते हैं रोमन रेंस और द रॉक के मैच के बारे में। तो ट्राइबल रेसलिंग वालों ने बोला है कि रोमन रेंस और द रॉक का मैच रेसलमेनिया दो दो बार हो सकता है। रेसलमेनिया के अंदर ये दो दो बार हो सकता है, रेसलमेनिया 41, रेसलमेनिया 42, लेकिन हाईली पॉसिबिलिटी ये है कि रेसलमेनिया 41 के अंदर आपको ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिल सकता है Cody Rhodes versus Roman Reigns versus the Rock के बीच, और ये मैच हो सकता है अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए, क्योंकि द रॉक कोडी रोड्स और रोमन रेंस के भी साथ लड़ना चाहते हैं। और देन उसके बाद फाइनल मैच हमको देखने को मिलेगा रोमन रेंस और द रॉक का वन ऑन वन वो होने वाला है रेसलमेनिया 32 के, रेसलमेनिया 42 के अंदर परफेक्ट तरीके से इज्जत के साथ। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉल हेमन के बारे में। खतरनाक तरीके से स्टेटमेंट दिया है पॉल हेमन ने। वो कहते हैं कि मैं रोमन रेंस के अलावा किसी और के बारे में नहीं सोच सकता। रोमन रेंस मुझे प्रेरणा देता है हर रोज़ काम जाने के लिए, इसलिए मैं रोमन रेंस का ट्राइबल चीफ नहीं बल्कि वाइज मैन हूँ और इसलिए मैं रोमन रेंस को ही ट्राइबल चीफ मानता हूँ। मैं किसी ऐरे गहरे नुत्तू कहरे को कभी भी अपना ट्राइबल चीफ नहीं मान सकता, इसलिए मैंने सोलो सिकोआ को बिल्कुल भी एक्नॉलेज नहीं किया और जब मेरा रियल ट्राइबल चीफ वापस आएगा तब सोलो सिकोआ की खटिया खड़ी कर देगा, ऐसा खुद पॉल हेमन ने कहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कर्ट एंगल और एमजेएफ के बारे में। तो रिसेंटली इन दोनों भी सुपरस्टार की फोटो निकल के आई है। दोस्तों ये फोटो ही नहीं है, बस ये सब कुछ दिखलाती है कर्ट एंगल के बारे में। कर्ट एंगल को अपना फेवरेट मैच नहीं मिला था रेसलमेनिया के अंदर, वो जॉन सीना के साथ रेसल करने वाले थे, लेकिन विंस मैकमैहन ने उनको ये मैच नहीं दिया और हाईली पॉसिबिलिटी ये है कि रिटायरमेंट मैच वो रेसल कर सकते हैं एक बार फिर से, और वो हो सकता है ऑल एलिट रेसलिंग के अंदर, वो भी एमजेएफ के खिलाफ। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। नेक्स्ट टाइम फाइनल अपडेट जुड़ी रोमन रेंस के बारे में, तो बस सात ही दिन दूर है रोमन रेंस का रिटर्न। नेक्स्ट वीक आपको रोमन रेंस समर स्लैम के अंदर परफेक्ट तरीके से इज्जत के साथ दिखाई देंगे कोडी रोज और सोलो सिकोआ की चटनी बनाते हुए। तो दोस्तों ये वीडियो बस यही तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि जो कुछ भी है इसी चैनल पे है और कहीं नहीं।